नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का study for civil services में और मैं हूं आपका अपना शुभम पांचल और स्वागत करता हूं एक बार फिर से उत्तराखंड सामान्य ज्ञान के लेक्चर सीरीज में, जिसका आज हम देखने वाले हैं पार्ट नंबर थ्री, जिसका आज हमारा टॉपिक होगा उत्तराखंड का मध्यकालीन इतिहास। जी हाँ, इसके पूर्व के वीडियो में हमने देखा था कि उत्तराखंड का प्राचीन इतिहास को हम देख चुके थे। इस वीडियो में हम देखने वाले हैं उत्तराखंड का मध्यकालीन इतिहास। तो बने रहिए study for civil services के साथ और चलिए शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने के पूर्व मैं आपसे कुछ इन्फॉर्मेशन शेयर करना चाहता हूं। हमारे कुछ पेड कोर्सेज के बारे में मैं आपको इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूं। आप हमारे कुछ पेड कोर्सेज ज्वाइन कर सकते हैं जो कि UPSC, UPPCS, BPSC, UP triple S C and IFFCO की आप तैयारी हमारे साथ जुड़कर कर सकते हैं। आप हमारे साथ prelims, mains, optional, answer writing एवं विभिन्न प्रकार की टेस्ट सीरीज को भी ज्वाइन कर सकते हैं। यदि आप हमारे पेड कोर्सेज को लेना चाहते हैं तो स्क्रीन पर दिए गए number eight five six four double eight zero five three zero या nine six nine six zero double six zero eight nine पर संपर्क कर सकते हैं। तो चलिए जल्द से जल्द करते हैं वीडियो को शुरू। और वीडियो के साथ साथ मैं आपको बताना चाहता हूं कि आप study for civil services को टेलीग्राम में भी ज्वाइन कीजिए, जहां पर आपको मिलते हैं वीडियो के सभी नोटिफिकेशन तथा समय-समय पर अन्य जानकारी। साथ ही आप हमें इंस्टाग्राम, ट्विटर एवं फेसबुक पर भी फॉलो कर सकते हैं, जो कि आपको यहां पर देखने को मिल रहा है। साथ में वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और वीडियो को सॉरी और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, क्योंकि सब्सक्रिप्शन बिल्कुल फ्री होता है। और साथ में बेल आइकन को दबाइए जिससे आपको समय पर नोटिफिकेशंस मिलते रहें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। स्टार्ट करेंगे मध्यकालीन उत्तराखंड के इतिहास से। तो आप चूंकि ज्ञात होगा कि इसके पूर्व के वीडियो में हमने देखा कि किस प्रकार से प्राचीन भारत में हमने पढ़ा कि जो अंतिम राजवंश था कार्तिकेय राजवंश, उसके बाद जो कत्यूरी राजवंश आता है, जो चंद शासकों के बारे में शासन की बात आती है, वहाँ से मध्यकालीन उत्तराखंड का इतिहास शुरू हो जाता है। तो यहाँ पर भी यही डिनोट किया गया है कि उत्तराखंड राज्य के कुमाऊं क्षेत्र पर कार्तिकेयपुर, ध्यान रखिएगा कार्तिकेयपुर राजवंश के पश्चात संभवतः कत्यूरी और चंद शासकों ने उत्तराखंड में शासन किया। और जहाँ पर इसकी जो बोल सकते हैं कि जानकारी कहाँ से प्राप्त होती है, तो इसकी जानकारी मौखिक रूप से प्रचलित वहाँ की स्थानीय लोक गाथाओं से प्राप्त होती है। ध्यान रखिएगा कहाँ से प्राप्त होती है, स्थानीय लोक गाथाओं से इसकी जानकारी हमें प्राप्त होती है। तो आप कह सकते हैं कि किस प्रकार से हम प्राचीन भारत से मध्य भारत की ओर आए, तो अंतिम वंश याद रखिएगा और प्रथम वंश याद रखिएगा मध्यकालीन भारत का। तो चलिए शुरू करते हैं। कातियूर या कत्यूरी राजवंश, इसको कातियूर भी कहा जाता है, साथ में कत्यूरी राजवंश के नाम से भी इसे जाना जाता है। तो कत्यूरी राजवंश के बारे में क्या-क्या डिटेल्स हैं उनको हम यहाँ पर देख लेते हैं। तो आपको ज्ञात होगा कि जो कार्तिकेय राजाएं थे उनके बाद कुमाऊं का जो क्षेत्र था, आपको ज्ञात हो गया होगा पूर्व के वीडियो में कि उत्तराखंड में दो मंडल हैं, एक है आपका कुमाऊं मंडल और एक है आपका गढ़वाल मंडल। इसी के आधार पर ऐतिहासिक परिप्रेक्ष्य को भी हम उसी मंडलों के विभाजन के आधार पर देख रहे हैं। तो लोक गाथाओं के अनुसार कार्तिकेयपुर राजाओं के पश्चात, ध्यान रखिएगा, कार्तिकेयपुर राजाओं के पश्चात कुमाऊं में कत्यूर का शासन स्थापित हुआ और यह जो कत्यूर का शासन था वह आगे चलकर कत्यूरी के कम जब कमजोर पड़ गए, उनका राज्य क्या हो गया, भिन्न भिन्न छिन्न हो गया, छोटे छोटे टुकड़ों में विभक्त हो गया, इसकी कई शाखाएं बन गईं। अब कौन कौन सी शाखाएं बनी उनके बारे में मैं आपको इन्फॉर्मेशन देता हूं। तो उसमें बनी थी आपकी बैजनाथ शाखा, पाली पछाई शाखा, अस्कोट शाखा, खोटी शाखा, मीरा शाखा और सोर शाखा आपको देखने को यहाँ पर मिल जाएगी। तो हम कह सकते हैं कि इसके जो प्रमाण हमको मिल रहे हैं वो लोक गाथाओं के अनुसार मिल रहे हैं। देखिए, इतिहास का जो प्रमाण होता है वो किसी न किसी पत्र, लेखन या गाथाओं के कारण होता है, गाथाओं के मिलने से हमें प्राप्त होता है। तो उसी प्रकार जो मध्यकालीन इतिहास का जो कत्यूरी राजवंश है उसके बारे में जो जानकारी है वहाँ पर हमको किस आधार पर मिलती है, तो ध्यान रखिएगा हमको वो जो जानकारी है वह हमको मौखिक रूप से या बोल सकते हैं कि विभिन्न प्रकार की लोक कथाओं के अनुसार हमें जानकारी मिलती है। तो देख लिया हमने कि जो कत्यूरी राजवंश था वह कई कई बोल सकते हैं कि छोटे-छोटे बोल सकते हैं कि राज्यों में भिन्न छिन्न हो गया, जिसके कारण क्या एक बड़ा राजवंश का टुकड़ा हो गया। और आपको पता होगा कि जब किसी बड़े राजवंश की छोटी-छोटी शाखाएं हो जाती हैं तो वह उसका क्षेत्र या उसकी मजबूती कमज़ोर पड़ जाती है और इसी का फ़ायदा दूसरे राज्य फिर उसमें उठा लेते हैं। इसी के साथ साथ यदि इस वंश की बात करें कि कत्यूरी राजवंश की स्थापना किसने करी, तो आप सभी को ज्ञात होगा कि इसकी स्थापना वासुदेव ने की थी। किसने की थी? इसकी स्थापना वासुदेव ने की थी। ये तो आपको ज्ञात हो गया होगा कि इस राजवंश की स्थापना किसने की, तो इस राजवंश की स्थापना वासुदेव ने की थी। और इनकी कई शाखाएं कत्यूरी बैजनाथ शाखा, पाली पछाई शाखा, अस्कोट शाखा, खोटी शाखा, मीरा शाखा, सोर शाखा आदि उत्तराखंड में एक साथ अलग-अलग नामों से शासन करने लगी। और इन्हीं की प्रमुख शाखाओं में कत्यूर का आसंती देव जो है, जो कि देववंश अस्कोट के रजवार तथा जो डोटी के मल्ल थे वो भी इससे संबंधित थे। तो ध्यान रखिएगा जो आसंती देववंश है और अस्कोट के जो रजवार और डोटी के जो मल्ल थे वो भी इन्हीं की प्रमुख शाखाओं में से एक माने जाते हैं। इसी के साथ साथ आसंती देव की यदि बात की जाए तो ध्यान रखिएगा, पूछते हैं कई बार कि आसंती देव राजवंश की स्थापना किसने करी, तो ध्यान रखिएगा जो कत्यूर राजवंश था हम बात कर रहे थे कत्यूर राजवंश की, तो कत्यूर राजवंश में जो आसंती देव राजवंश है उसकी स्थापना आसंती देव ने की थी। ध्यान रखिएगा, आसंती देव ने ही आसंती देव राजवंश की स्थापना करी। और आसंती देव वंश के शासकों ने अपनी जो राजधानी थी पहले कहाँ पर बनाई थी, तो ध्यान रखिएगा पहले जो राजधानी बनाई थी वह बनाई थी अपनी जोशी मठ में। तो आप कह सकते हैं कि पहली जो राजधानी थी वह जोशी मठ में बनाई और बाद में जो कत्यूरी राज्य के जो रणचूला कोट थे उसमें उन्होंने अपनी राजधानी चेंज कर दी। तो आप कह सकते हैं कि जो आसंती देव राजवंश था उसकी पहली राजधानी कहाँ पर थी, क्वेश्चन अगर आ गया तो जोशी मठ में थी। और द्वितीय राजधानी कहाँ पर थी, तो थी आपकी रण चूलाकोट में द्वितीय राजधानी स्थापित थी। साथ में बागेश्वर में भी कत्यूरी राजाओं का एक प्रमुख स्थान रहा है, क्योंकि मैं बोल सकता हूँ कि जो बागेश्वर था वह एक शक्तिशाली क्षेत्र के रूप में उभरा था। और आसंती देव वंश का जो अंतिम शासक था वह कौन था, तो जो अंतिम शासक था आसंती देव वंश का वह था आपका ब्रह्मदेव। कौन था? ब्रह्मदेव, जिसे बीरमदेव के नाम से भी जाना जाता था। तो आप कह सकते हैं कि इसे किसके नाम से भी जाना जाता था, तो इसे बीरमदेव के नाम से भी जाना जाता था। तो ध्यान रखिएगा, जो ब्रह्मदेव को वीरमदेव भी कहा जाता है। इसी के साथ साथ कत्यूरी राजवंश के यदि हम आक्रमण की बात करें कि किस प्रकार से इतना बड़ा राजवंश का अंत हुआ, यह भी जानना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो देख लेते हैं कि ग्यारह सौ इक्यानवे में जो पश्चिमी नेपाल के जो राजा थे अशोक चल, उन्होंने कत्यूरी राज पर आक्रमण किया। ध्यान रखिएगा, जो पश्चिमी नेपाल क्षेत्र है उसने इस क्षेत्र पर उत्तराखंड के जो कत्यूरी राजवंश था उसके क्षेत्र पर अशोक चल की अध्यक्षता में नेपाल के राजा जो थे उन्होंने वहाँ पर आक्रमण किया और जो कत्यूरी राजा कुल देवी के रूप में जो नंदा देवी की पूजा किया करते थे। ध्यान रखिएगा, पूछा है मैंने अलग से यहाँ पर डिनोट किया है कि जो कत्यूरी राजा है वो कुलदेवी के रूप में नंदा देवी की पूजा करते थे। तो पूछ सकते हैं कि भैया कत्यूरी राजवंश की कुलदेवी कौन थी, तो वह थी आपकी नंदा देवी। और इसी के पतन की यदि बात की जाए तो बारह सौ तेईस में जो नेपाल के शासक थे उन्होंने देव थे, जो कि जो देव थे उन्होंने कुमाऊं पर आक्रमण किया। ध्यान रखिएगा, जो देव साहब थे उन्होंने कुमाऊं पर आक्रमण किया, जो राजा थे उन्होंने पर कुमाऊं पर आक्रमण कर लिया। और तेरह सौ अंठानवे में तैमूर लिंग के द्वारा जो आक्रमण हुआ था उसके आक्रमण के बाद इस वंश का अंत हो गया। ध्यान रखिएगा, तैमूर लिंग है वो, यहाँ पर मिसप्रिंट इसलिए क्षमा चाहता हूँ। तो तैमूर लिंग के आक्रमण के द्वारा इस वंश का अंत हो गया। तो ये था आपका एक कत्यूरी राजवंश जिसके बारे में मैंने आपको यहाँ पर कुछ डिटेल्स आपको बताई है। आइए अगला राजवंश देख लेते हैं। अगला है हमारा कुमाऊं का चंद राजवंश, बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। इसको मैंने कुछ पॉइंट्स में बताया है जो कि पूछा जा सकता है। तो यदि हम कुमाऊं के चंद राजवंश की बात करें तो चंद वंश के जो संस्थापक थे वो अलग-अलग विद्वानों के बीच में मतभेद है। कोई विद्वान कहता है कि आ, ये व्यक्ति थे चंद राजवंश के संस्थापक, कोई विद्वान की अलग-अलग मानना है। तो आइए हम देख लेते हैं कि चंद वंश की स्थापना सर्वप्रथम किसने की। तो एक अधिक से अधिक ऐतिहासिक विद्वानों की यदि बात करें तो उसमें सोमचंद ने एक हज़ार पच्चीस ईस्वी में चंद वंश की स्थापना की।
ध्यान रखिएगा, कलर चेंज कर लेते हैं, थोड़ा और बेहतर समझ में आएगा। तो चंद वंश की स्थापना किसने करी? तो सोमचंद ने की 1025 ईस्वी में की। ध्यान रखिएगा, सोमचंद ने 1025 ईस्वी में की और चंद वंश की स्थापना की। इसी के साथ साथ सोमचंद के पश्चात आत्मचंद्र, इंद्रचंद, संसारचंद्र, सुधारचंद्र, हरिचंद्र, ये जो थे विभिन्न प्रकार के शासक हमको चंद राजवंश में देखने को मिल जाते हैं। तो कौन-कौन थे शासक, एक बार चर्चा कर लेते हैं। तो थे आपके सोमचंद, फिर थे आपके आत्मचंद, फिर थे आपके इंद्रचंद, फिर थे आपके संसारचंद्र और उसके बाद थे आपके सुधाचंद्र। और सुधाचंद्र के बाद कौन था आपका? हरिचंद्र। ये आपके थे क्या थे? कुमाऊं के चंद राजवंश थे। इसी के साथ साथ अब हम बात करते हैं कुमाऊं क्षेत्र की शासन व्यवस्था की। तो ध्यान रखिएगा, जो कुमाऊं क्षेत्र की शासन व्यवस्था थी उसका पूरा श्रेय जाता है थोहर चंद्र को। ध्यान रखिएगा, जो थोहर चंद थे उन्होंने कुमाऊं क्षेत्र में एक मजबूत शासन की नींव रखी, मजबूत शासन की व्यवस्था करी और कब करी? तो 1261 में करी। तो आप कह सकते हैं कि कुमाऊं क्षेत्र में एक मजबूत शासन की व्यवस्था थोहर चंद ने 1261 में की। साथ में ज्ञानचंद्र की यदि बात करें तो ज्ञानचंद्र इस प्रथम बोल सकते हैं कि इस वंश का ऐसा पहला शासक था जिसने खुद को दिल्ली के सुल्तान फिरोज शाह तुगलक के दरबार में भी खुद को यह अर्पित करने गया था और इसकी जो कार्यकाल है तेरह सौ पैंसठ से 1420 ईस्वी तक रहा है। तो आप कह सकते हैं कि ज्ञानचंद्र चंद, ऐसा क्वेश्चन अगर आ गया कि चंद शासक जो चंद राजवंश था उनमें से ऐसा कौन सा शासक था जो फिरोज शाह तुगलक के दरबार में स्वयं को अर्पित करने गया था, तो वह था ज्ञानचंद्र। इसी के साथ साथ जब ज्ञानचंद्र फिरोज शाह तुगलक के दरबार में गया तो फिरोज शाह तुगलक ने उसे गरुड़ की उपाधि से विभूषित किया था। ध्यान रखिएगा, किसकी उपाधि से विभूषित किया था? गरुड़ की उपाधि से विभूषित किया था ज्ञानचंद्र को। तो अब क्वेश्चन अगर आ गया कि किसको, आ, किस बोल सकते हैं कि राजा को गरुड़ की उपाधि से विभूषित किया, तो वह थे ज्ञानचंद्र। और किसने किया? फिरोज शाह तुगलक ने किया। इसी के साथ साथ एक बहुत फेमस युद्ध है डोटी का युद्ध, जो कि 45 से बावन ईस्वी में भारती चंद तथा चल्ल राजाओं के बीच में हुआ था। ध्यान रखिएगा, भारती चंद और चल्ल राजाओं के बीच में डोटी का युद्ध हुआ था। इसी के साथ साथ 1512 से 1530 के मध्य चंद राजा भीष्मचंद ने जो अपनी राजधानी थी वह स्थानांतरित कर ली थी। अब कहाँ से स्थानांतरित करी थी? तो चंपावत से लेकर अल्मोड़ा। मतलब जो भीष्मचंद थे, जब भीष्मचंद का शासनकाल आया, अब कब से कब तक रहा? तो 1512 से लेकर 1530 तक इनका शासनकाल रहा। और इस शासनकाल में भीष्मचंद ने अपनी राजधानी चंपावत से बदलकर अल्मोड़ा में स्थापित कर ली, जो कि कल्याण चंद्र के समय पर बनकर पूर्ण हुई। ध्यान रखिएगा, इन्होंने स्थापना तो कर दी, एक नई राजधानी स्थापित तो कर दी, परंतु वह पूर्ण कब हुई? कल्याण चंद्र के शासन काल में। इसी के साथ साथ भीष्मचंद्र ने अल्मोड़ा के पूर्व में स्थित खगमरा किले का निर्माण भी करवाया। अब क्वेश्चन आ गया कि खगमरा निर्माण या माफ कीजिएगा, खगमरा किले का निर्माण किसने कराया? तो कराया था आपका भीमचंद्र ने। इसी के साथ साथ कल्याण चंद्र जो फिफ्थ के समय की यदि बात करें तो कुमाऊं पर रोहिल्लों का आक्रमण हुआ था, ध्यान रखिएगा, रोहिल्लों का आक्रमण हुआ था कुमाऊं क्षेत्र में, और कवि शिव ने कल्याण अंत्रोदयाम की भी रचना इसी समय काल में की है, कल्याण चंद्र के शासनकाल के अंतर्गत। अब क्वेश्चन अगर आ गया कि कुमाऊं पर रोहिल्लों का आक्रमण किसके शासनकाल में हुआ, तो वह हुआ था कल्याण चंद्र के शासनकाल में। इसी के साथ साथ चंद्र शासक रूपचंद्र ने पक्षी अखोट आखेट कला पर श्वैनिक शास्त्र नामक ग्रंथ की भी रचना करी। साथ में बाज बहादुर चंद, गुरु विज्ञान चंद्र वंश के ये जो शासक थे, ये चंद चंद वंश के सबसे प्रमुख शक्तिशाली शासकों में से एक माने जाते थे। अब ये हो गई इनके शासकों की बात। आइए बात करते हैं इनके मोहरों की बात, इनके झंडों की बात, इनके चिन्हों की बात। तो आपको ज्ञात होगा कि जो चंद राजा थे उनका जो राज्य चिन्ह था वह थी हमारी गाय, अर्थात काऊ, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं काऊ। तो गाय की यदि बात करें तो गाय था एक राज्य चिन्ह इस राजवंश का, और जिसे सिक्कों की मोहरों, सिक्कों, मोहरों, झंडों पर अंकित किया जाता था। इनके जो सिक्के होते थे उस पर गाय बनी होती थी, इनकी जो मोहरें होती थी उस पर गाय बनी होती थी, इनके जो झंडे हुआ करते थे चंद राजवंश के, इस पर गाय बनी होती थी, क्योंकि इनका राजकीय चिन्ह कौन सा था, इनके राजवंश का प्रमुख चिन्ह कौन सा था, वह था आपका गाय। और इसी के साथ साथ कुमाऊं क्षेत्र में भूमि निर्धारण प्रणाली तथा प्रधान की नियुक्ति चंद राजाओं द्वारा प्रारंभ की गई थी। और चंद वंश का जो अंतिम शासक था आप सभी को ज्ञात हो गया होगा, वह था महेंद्र चंद। तो ये थे कुछ चंद वंश के शासक के बारे में डिटेल। आइए देख लेते हैं चंद शासकों द्वारा निर्मित प्रमुख किले, कौन-कौन से प्रमुख किले हैं चंद शासकों द्वारा। तो आइए देखते हैं सबसे पहला मल्ला महल किला। कलर बदलेंगे जिससे आपको आसानी हो समझने में। मल्ला महल किले की यदि बात करें तो मल्ला महल किले का निर्माण चंदवंशी राजा कल्याण चंद्र, ध्यान रखिएगा, चंदवंशी राजा कल्याण चंद्र ने कराया। और यह किला कहाँ पर है? किला नहीं, ध्यान रखिए किला। यह किला कहाँ पर है? तो यह किला अल्मोड़ा नगर के ठीक मध्य में स्थित है, मल्ला महल किला। अगला है हमारा खगमरा किला। अभी मैंने बताया था खगमरा किले के बारे में कि खगमरा किला अल्मोड़ा के पूर्व में स्थित है और इसका निर्माण किसने करवाया था, तो भीष्मचंद्र ने इसका निर्माण करवाया था। अगला किला है राजबुंगा किला। यदि राजबुंगे किले की यदि बात की जाए तो राजबुंगा किला चंपावत में स्थित है और जिसका निर्माण चंद्रवंशी राजा सोमचंद्र ने कराया था। किसने कराया था? सोमचंद्र ने इसका निर्माण कराया था। कौन सा है? राजबंगा किला, जिसे राजबुंगा के नाम से भी जाना जाता है, परंतु अधिकतर राजबंगा ही आपको देखने को मिलेगा। अगला किला है हमारा लाल मंडी किला। यदि लाल मंडी किले की बात करें तो लाल मंडी किला अल्मोड़ा के पलटन बाजार में इस किले का अल्मोड़ा के पलटन बाजार में यह किला स्थित है। और इस किले की बात करें कि इसका निर्माण किसने करवाया, तो वह थे कल्याण चंद्र, जिन्होंने पंद्रह ईस्वी में लाल मंडी किले का निर्माण करवाया। और इस किले को फोर्ट मोयरा के नाम से भी जाना जाता है। किसके नाम से? फोर्ट मोयरा के नाम से भी जाना जाता है। अगला किला है हमारा नेथड़ा किला। यदि नेथड़ा किले की यदि बात करें तो नेथड़ा किला अल्मोड़ा जनपद के रामनगर गनाई मार्ग पर मासी से लगभग पाँच किलोमीटर खड़ी चढ़ाई के बाद नेथड़ा देवी मंदिर के पास आपको नेथड़ा किला देखने को मिल जाएगा, जिसे गोरखाकालीन माना जाता है। अगला किला और सेकेंड लास्ट किला है हमारा बाणासुर किला। अब बाणासुर का नाम आपने सुना होगा, तो बाणासुर जो है, जो किला है, यह किला चंपावत जिले के लोहाघाट देवीपुरा मार्ग से पाँच किलोमीटर दूरी पर यदि आप जाएंगे तो वहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। इस किले की लंबाई चौड़ाई की बात करें तो अस्सी मीटर इसकी लंबाई है, बीस मीटर इसकी चौड़ाई है और स्थानीय मान्यताओं के अनुसार इसका निर्माण बाणासुर नामक दैत्यराज, बाणसुर नहीं बाणासुर, ध्यान रखिएगा, बाणासुर नामक दैत्यराज ने कराया था, जिसे स्थानीय भाषा में इसे मारकोट भी कहा जाता है। ध्यान रखिएगा, जो बाणासुर था इसे स्थानीय भाषा में मारकोट भी कहा जाता है। अगला है हमारा किला गोला चौड़ किला। अब गोला चौड़ किले की यदि बात करें तो यह है आपका चंपावत में और इसका निर्माण राजा गोरिल से निर्मित था। ध्यान रखिएगा, जिसे राजा गोरिल्ला ने निर्मित कराया था। राजा गोरिल है वो, ध्यान रखिएगा गोरिल्ला नहीं है, माफ़ी चाहता हूँ, राजा गोरिल ने गोला चौड़ निर्माण का किले का निर्माण करवाया। तो ये थे कुछ चंद शासन के कुछ किले। आइए अब हम बात करते हैं चंद राजवंश के बाद कौन सा राजवंश आया उत्तराखंड में, तो वह था आपका गढ़वाल का परमार राजवंश। जिस प्रकार कुमायूं में कुमायूं राजवंश में कत्यूरी शासन आया, फिर चंद शासन, हम चंद वंश का शासन हुआ, उसी प्रकार गढ़वाल की यदि बात करें तो गढ़वाल में परमार वंश को हमको देखने को मिलता है कि गढ़वाल में परमार राजवंश के बारे में हम यदि देखें तो इसकी स्थापना की थी राजा कनकपाल। ध्यान रखिएगा, राजा कनकपाल ने आठ सौ छियासी ईस्वी में जो चमोली है, जिसको चांदपुरगढ़ कहा जाता था, वहाँ पर गढ़वाल में परमार राजवंश की स्थापना की राजा कनकपाल ने। और इस वंश के जो राजा थे अजयपाल, उन्होंने जो राजधानी थी वह चांदपुरगढ़ को बनाई थी और चांदपुरगढ़ को पहले देवलगढ़ के नाम से, फिर पंद्रह सत्रह में श्रीनगर के नाम से भी जाना जाने लगा और पंद्रह सत्रह के बाद से इसे श्रीनगर में स्थापित किया। और परमार शासक जो बलभद्र शाह थे उनको शाह की उपाधि भी धारण की गई और यह जो उपाधि थी वह तहसील लोधी द्वारा इनको दी गई थी। और ध्यान रखिएगा, परमार राजवंश में यह पूछते हैं उपाधि के बारे में। और राजा सुदर्शन शाह की एक रचना है सभासार, जिसके बारे में पूछा जा सकता है, तो यह भी आप देख लीजिएगा।
और ध्यान रखिएगा, और जो राजा अजयपाल है इनकी राजधानी ध्यान रखिएगा, राजा अजयपाल ने जो राजधानी थी वह चांदपुरगढ़ को और फिर देवलगढ़ को और पंद्रह सत्रह में जो श्रीनगर है उसमें स्थापित किया। ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है। इसी के साथ साथ इन्हीं की और डिटेल की बात करें तो परमार राजा पृथ्वीपति शाह, ध्यान रखिएगा जो परमार राजा थे पृथ्वीपति शाह, उन्होंने मुगल शहजादा जो दारा शिकोह थे उनके जो पुत्र सुलेमान थे उनको श्रीनगर में संरक्षण दिया। अब दारा शिकोह का जो पुत्र था वो कौन था? वह था सुलेमान शिकोह, जिसको श्रीनगर में संरक्षण दिया। इसी के साथ साथ गलवाड़ जो गढ़वाल है, माफ कीजिएगा, जो गढ़वाल नरेश मान सिंह हैं और महीपति शाह हैं, इनके समय में क्या हुआ था कि जो तिब्बती लोग हैं, जो तिब्बती हमला हुआ था और 1636 ईस्वी में मुगल सेनापति नवा जत्था के दून घाटी पर आक्रमण के समय गढ़वाल की जो संरक्षिका थी वह कौन थी? तो वह थी आपकी महारानी कर्णावती। ध्यान रखिएगा, महारानी कर्णावती इनकी संरक्षिका थी और महारानी कर्णावती को नक्काटी रानी के नाम से भी जाना जाता है। पूछ सकते हैं नक्काटी रानी के नाम से किसे जाना जाता है, तो वह आपकी महारानी कर्णावती। और देहरादून की जो राजपुर नहर का निर्माण है वह भी किसने कराया था? तो रानी कर्णावती, ध्यान रखिएगा, रानी कर्णावती ने राजपुर नहर का निर्माण करवाया था। और मानवेंद्र जो शाह थे इस वंश के अंतिम शासक रहे हैं, आपको ज्ञात होना चाहिए। जो परमार वंश है, जो गढ़वाल क्षेत्र के अंतर्गत मानवेंद्र शाह, मानवेंद्र शाह इस वंश के अंतिम शासक रहे हैं। और पवार राजाओं के यदि बात में बात करें तो पवार राजाओं के काल में, ना कि कल नहीं काल में, पवार राजाओं के काल में मानवदायी काव्यगढ़ राजवंश काव्य सुदर्शन देव द्वारा काव्य रचे गए, जिनमें सबसे प्राचीन जो था वह राजा मानशाह के समय काव्य मानव है, जिसकी भाषा जो रचना है, माफ कीजिएगा, जिसकी जो रचना है वह किसने करी, तो इसकी रचना भरत कवि ने की थी या भारत कवि ने की थी। और राजा सुदर्शन शाह सूरत ऋषि की रचना, साभार की धरा की रचना सब प्रयासर की कई उपहार खंडों में आपको देखने को भी मिल जाती है। तो ये था पवार राजवंश। आइए अब बात करते हैं मध्यकालीन इतिहास में हमने देखे कि हमने देखा कुमाऊं और गढ़वाल क्षेत्र के अंतर्गत जो राजवंश थे उनको हमने यहाँ पर देख लिया। अब एक टॉपिक है अलग से छोटा सा, उत्तराखंड के ऐतिहासिक व्यक्तित्व, इसको भी हम यहाँ पर देख लेते हैं कौन-कौन से ऐतिहासिक व्यक्तित्व हैं। तो पहले हैं हमारे शिवदत्त जी। यदि शिवदत्त जी की बात करें तो शिवदत्त जी अल्मोड़ा से कुड़िंद शासकों की जो चार मुद्राएं प्राप्त होती हैं, जिनमें मृगभूति, मार्गभूति, शिवदत्त, शिवपालित नरेशों के नाम आपको देखने को मिल जाएंगे। ध्यान रखिएगा, जो चार कुड़िंद शासकों की जो चार मुद्राएं प्राप्त होती हैं उनमें इनका नाम देखने को मिलता है। और इन्हीं शासकों में शिवदत्त भी एक हैं।
और यदि मैं कुड़िंद की बात करूं तो कुड़िंद उत्तर भारत का एक प्रख्यात एवं शक्तिशाली प्राचीन जनजाति समूह था। आपने सुना होगा कुड़िंद क्या था, तो कुड़िंद एक समूह था, एक प्राचीन जनजाति समूह था, बहुत शक्तिशाली था, प्रख्यात था। और इस वंश के जो शासक थे उन्होंने दूसरी सदी ईसा पूर्व में, तीसरी सदी ईसा पूर्व के मध्य जो हिमालय क्षेत्र है, जो कि वर्तमान में उत्तराखंड और हिमाचल प्रदेश का जो कुल्लू कांगड़ा वाला क्षेत्र है, वहाँ पर अपना गण शासन स्थापित किया था। ध्यान रखिएगा कुड़िंद शासकों ने। आइए अगला नाम है हमारा शिव भवानी। जय भवानी, शिव भवानी। यदि शिव भवानी जी की बात करें तो देहरादून जिले के जो अंबरी गांव है वहां से जो अभिलेख मिलता है राजा शिव भवानी का अश्वमेध यज्ञ करने का विवरण हमको उस अभिलेख से प्राप्त होता है कि इन्होंने अश्वमेध यज्ञ करवाया था। और अभिलेख की लिपि के आधार पर इसे किस शताब्दी का माना गया है, तो ध्यान रखिएगा इसे तीसरी शताब्दी का माना गया है। कौन सी शताब्दी का माना गया है? इसे तीसरी शताब्दी का माना गया है। अगला नाम है हमारा शीलवर्मन। यदि शीलवर्मन की बात करूं तो शीलवर्मन कालसी में सम्राट अशोक द्वारा चट्टान के ठीक सामने यमुना नदी के तट पर जगत ग्राम नामक स्थान पर गरुड़ आकार की जो वेदिका प्राप्त हुई है, वहां से हमको इनके बारे में जानकारी प्राप्त होती है। और इन्हीं की जो ईंट है उस ईंटों पर कुछ अभिलेख प्राप्त हैं और उन अभिलेखों से ज्ञात होता है कि जो वार्ष गणगौत में जो शीलवर्मन हैं उन्होंने चार अश्वमेध यज्ञ करवाए थे। ध्यान रखिएगा जो शीलवर्मन हैं उन्होंने चार अश्वमेध यज्ञ कराए थे और इसे पूर्व पुरुष का नाम पूर्ण था। और इसकी राजधानी क्या थी, तो इसकी राजधानी थी युगशैल। ध्यान रखिए इनकी राजधानी क्या थी, युगशैल। अगला और अंतिम नाम है हमारा निम्बर देव या निम्बर जी की बात करें तो जो निम्बर थे वह कत्यूरी राजवंश के शासक थे। नानकी का निम्बर देव की बात नहीं कर रहा हूँ, माफ़ी चाहूँगा, मैं निम्बर की बात कर रहा हूँ। तो निम्बर जी की यदि बात करें तो निम्बर एक कत्यूरी राजवंश के शासक थे और स्थानीय लोक गाथाओं तथा जागर से जो जानकारी मिलती है कि जो निम्बर हैं उन्होंने भगवान शिव के जो बेटे हैं तिमिर, उनको पराजित कर दिया था और अपनी भुजाओं के बल पर राज्य पर शासन प्राप्त किया था। तो ये थे कुछ स्थानीय ऐतिहासिक कुछ प्रमुख हमने व्यक्तित्व को यहाँ पर देखा। तो यह वीडियो होता है यहाँ पर कंप्लीट। नेक्स्ट जो वीडियो है हमारा वह है हमारा उत्तराखंड का आधुनिक इतिहास। तो आप इस वीडियो सीरीज को लगातार देखते रहिएगा और वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा क्योंकि सब्सक्रिप्शन बिल्कुल फ्री है और साथ में बेल आइकन जरूर दबाइएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।